स्वागत है आप सबका फिर से मेरे चैनल पर, जिसका नाम है T A G Tally account GST. दोस्तों, मेरे इस चैनल पर टेली सॉफ्टवेयर में बेहद आसानी के साथ कार्य करना सिखाया जा रहा है। साथ ही साथ आपको बहुत ही आसान भाषा में GST से संबंधित जानकारी भी दी जा रही है। दोस्तों, सरलता ही मेरे चैनल की विशेषता है। जो भी टॉपिक लेता हूँ उस टॉपिक को जितना सरल हो सकता है उतना सरल करके और पूरी तरह से एक्सप्लेन भी करता हूँ, जिससे कि सभी तरह के स्टूडेंट को आसानी से समझ में आ सके। तो आप भी टेली सॉफ्टवेयर में कार्य करना सीखना चाहते हैं, GST पोर्टल पर कार्य करना सीखना चाहते हैं, GST के संबंध में बेसिक जानकारी लेना चाहते हैं, तो आप मेरे चैनल पर इस संबंध में जो वीडियो अपलोड हैं उनको देखकर ले सकते हैं, ज्ञान अर्जन कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, देखते हैं कि अब हम क्या सीखने जाएँगे, आज किस टॉपिक पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे टेली सॉफ्टवेयर में कंपनी डेटा को स्प्लिट करने के बारे में। कंपनी डेटा को स्प्लिट करना क्या होता है दोस्तों? देखिए, स्प्लिट का मतलब होता है दोस्तों विभक्त करना या बांटना। तो कंपनी डेटा को स्प्लिट करने का मतलब यह है कि मान के चलते हैं हमारी एक कंपनी है आकाश ट्रेडर्स, और टेली सॉफ्टवेयर में हम उसको कंपनी को बनाकर उसमें कार्य कर रहे हैं, जिसमें कि हमने सत्र सोलह सत्रह, सत्रह अठारह, अठारह उन्नीस और उन्नीस बीस की हमने सारी एंट्री उसमें की। अब हम ये चाहते हैं कि 20 और 21 के लिए हम अलग से कंपनी में कार्य करें। अब इसके लिए दोस्तों हमको क्या करना होगा कि हमको या तो नई कंपनी बनानी होगी, जिसके लिए हम 2020-21 के लिए आकाश ट्रेडर्स के नाम से एक नई कंपनी बना लें और उसमें हम सारा कार्य करें आगे का। यदि हम ऐसा करते हैं तो इसमें दोस्तों हमको काफी दिक्कत आ सकती है। उसका कारण यह है कि जब हम नई कंपनी बनाएँगे तो नई कंपनी बनाने के बाद हमको सारे लेजर्स और स्टॉक आइटम्स क्रिएट करने होंगे फिर से। इसके अलावा हमारे जो भी स्टॉक आइटम है, लेजर्स हैं, उनके हमको ओपनिंग बैलेंस भी डालने होंगे, ठीक है ना, क्योंकि सत्र 2019-20 का जो क्लोजिंग बैलेंस होगा सारे स्टॉक आइटम लेजर्स आदि का, वो हमको नई कंपनी के जो भी लेजर्स और स्टॉक आइटम बनाएँगे उनको उनमें हमको डालना होगा। तो इसमें काफी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। तो इसके लिए क्या करते हैं दोस्तों कि हम नई कंपनी ना बनाते हुए कंपनी के डेटा को स्प्लिट कर देते हैं और नए सत्र यानी सत्र 2020-21 के लिए कंपनी के डेटा को स्प्लिट करके नई कंपनी हमारी बन जाती है। और उसमें क्या करना होता है, हमारे सारे लेजर्स भी पहुँच जाते हैं, हमारे सारे स्टॉक आइटम्स भी पहुँच जाते हैं, और जिन भी लेजर्स और स्टॉक आइटम के जो भी पिछले सत्र के यानी 19 और 20 सत्र के जो भी क्लोजिंग बैलेंस होते हैं वो अपने आप हमारी स्प्लिट की हुई कंपनी के ओपनिंग बैलेंस में शो होने लगते हैं। उन लेजर्स और स्टॉक आइटम के ओपनिंग बैलेंस वहाँ पर अपने आप शो होने लगते हैं।
जरूरत क्यों पड़ती है स्प्लिट करने की? उसका कारण यह है दोस्तों कि जब हम एक ही कंपनी में कई सत्रों में कार्य करते हैं, ठीक है ना, तो उसके बाद कम Tally में जब हम कार्य करते हैं तो इसकी स्पीड थोड़ी कम हो जाती है। इसके अलावा डेटा को सुरक्षित रखने का भी एक साधन है कि हम चाहते हैं कि हमारा पिछला डेटा सुरक्षित रहे। यदि हम उन्हीं कंपनियों में आगे कार्य करते जाते हैं और कंपनी में कोई एरर आ जाता है तो फिर क्या होता है, हमारा पिछला जो डेटा है उसको भी हमको प्राप्त करने में मुश्किल हो सकती है। तो इसलिए क्या करते हैं, दो तीन साल की हम एंट्री करते हैं पीरियड बढ़ाकर, आपको पता होगा पीरियड बढ़ा के हम एंट्री कर लेते हैं। और उसके बाद हम क्या करते हैं, एक उस कंपनी के डेटा को स्प्लिट करके, ठीक है, नए सत्र में उसमें एंट्री करते हैं। तो आज आपको बताएँगे कि किस तरह से आपको ये सारा कार्य करना है। सबसे पहले जिस कंपनी में आपको ये कार्य करना है उस कंपनी को सिलेक्ट कर लेना है। तो हम यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं अपनी कंपनी को, जिस कंपनी में हमको डेटा को स्प्लिट करना है। आकाश ट्रेडर्स यहाँ पर कंपनी है, उसको हमने सेलेक्ट करके और इस तरह से ओपन कर लिया। यहाँ पर पीरियड देखेंगे तो करंट पीरियड शो रहा है एक चार दो हजार उन्नीस से इकतीस तीन दो हजार बीस, यानी इस कंपनी में हम एक अप्रैल 2019 से लेकर 31 मार्च 2020 की सारी एंट्री कर चुके हैं और पिछले सत्रों की इसी में एंट्री है। पीरियड बढ़ा के हम आगे सत्र बढ़ाते गए थे और यहाँ पर हमने तीन चार सत्र की एंट्री इसमें कर ली। अब हम ये चाहते हैं कि नया सत्र जो शुरू हो रहा है एक चार दो हजार बीस से लेकर इकतीस तीन दो हजार इक्कीस के लिए, इसके लिए हम कंपनी को स्प्लिट कर लें, जिससे कि नई कंपनी यहाँ पर हमको इस पीरियड की शो होने लगे 2020 और 21 की, और उसमें हम एंट्री करें। और इस कंपनी का जो अभी यहाँ पर ओपन है, इसका जो पीरियड है, इसकी जो क्लोजिंग बैलेंस है वो हमारी स्प्लिट की हुई कंपनी में ओपनिंग बैलेंस शो होने लगे सारे लेजर्स का और स्टॉक आइटम्स का। तो हम इसको क्या कर सकते हैं, स्प्लिट करेंगे और इसीलिए इस कंपनी को स्प्लिट भी किया जाता है, ठीक है ना। अब आपको एक बात और बताते हैं कि जैसे ये कंपनी है एक चार दो हजार उन्नीस से लेकर इकतीस तीन दो हजार बीस इसका पीरियड रहा है। अब हम इसी कंपनी को अल्ट के साथ एफ टू प्रेस करके एक चार दो हजार बीस से लेकर और इकतीस तीन दो हजार इक्कीस तक के लिए बढ़ा लेते हैं, ठीक है ना। जैसे कि हम पिछले सत्रों में करते आए थे और ये आपको पता भी होगा, इसी तरह से आप पीरियड बढ़ाकर उसी कंपनी में आगे भी कार्य कर सकते हैं कई सत्रों में। अब यहाँ पर एक स्थिति तो वो है कि हम एक अप्रैल 2020 को आए और हमने नए सत्र के लिए स्प्लिट कर लिया और उसमें हमने एंट्री की नए सत्र की। लेकिन इसमें ऐसा भी कर सकते हैं आप कि आप पीरियड बढ़ाकर, ठीक है ना, हमने इसका क्या किया, पीरियड बढ़ा लिया एक चार दो हजार बीस से लेकर इकतीस तीन दो हजार इक्कीस, और यहाँ पर मान के चलते हैं अप्रैल, मई, जून, जुलाई और अगस्त, पाँच महीने के हमने इसमें एंट्री भी कर ली। और उसके बाद हमको ये लगा कि हमको इस कंपनी के डेटा को स्प्लिट कर लेना चाहिए था एक चार दो हजार बीस और एक चार दो हजार बीस से लेकर इकतीस तीन दो हजार इक्कीस के लिए, तो तब भी आप कंपनी को स्प्लिट कर सकते हैं।
ऐसी स्थिति में कि आपने अगले सत्र में पीरियड बढ़ाकर अगले सत्र की एंट्री की, कुछ महीनों की एंट्री कर ली, है ना, या आप पूरे सत्र की भी एंट्री कर लेते हैं और उसके बाद यदि आपको ये लगता है कि हम इस कंपनी के डेटा को स्प्लिट करके अलग करना चाहते हैं, उस स्थिति में भी आप कंपनी के डेटा को स्प्लिट कर सकते हैं, ठीक है ना। और उसके बाद क्या होगा, एक चार दो हजार बीस से लेकर इकतीस तीन दो हजार इक्कीस की अलग कंपनी बन जाएगी इसी में, और उसमें क्या होगा, आपका जो एक चार दो हजार उन्नीस से लेकर इकतीस तीन दो हजार बीस का जो भी क्लोजिंग बैलेंस होगा वो आपको एज ए ओपनिंग बैलेंस नई स्प्लिट की हुई कंपनी में शो होने लगेगा। और इसके साथ ही साथ सारे लेजर्स और बैलेंस, लेजर्स और स्टॉक आइटम के बैलेंस में भी आपको शो होने लगेगा। क्लोजिंग बैलेंस जो पिछले सत्र का था वो ओपनिंग बैलेंस इसमें शो होने लगेगा। और इसके साथ ही साथ आपने अगस्त तक की जो एंट्री की है वो आपकी आगे स्प्लिट की हुई कंपनी में वो अगस्त तक की एंट्री भी आपको शो होने लगेंगी। तो जैसी आपकी परिस्थिति हो उस तरह से आप कर सकते हैं। अब ये किस तरह से करेंगे वो आपको बताते हैं। यहाँ पर देखिए आकाश ट्रेडर्स हमारी कंपनी खुली हुई है। इससे पहले हम यहाँ पर आपको बैलेंस शीट दिखा देते हैं। अल्ट के साथ एफ वन प्रेस करते हैं, बैलेंस शीट में है। अब बैलेंस शीट में यहाँ पर देखेंगे तो कैपिटल अकाउंट का चार लाख छप्पन हजार रुपए क्लोजिंग बैलेंस आ रहा है। यानी पहले हम इसको क्या करते हैं, पीरियड पुराना कर देते एक चार उन्नीस से इकतीस तीन बीस, ठीक है ना, यहीं तक तो उसमें एंट्री थी। अब हम क्या करते हैं, बैलेंस शीट में जाते हैं, अल्ट के साथ एफ वन प्रेस कर देते हैं, तो यहाँ पर आपको जो भी लेजर्स आदि हैं उनमें जो भी आपको बैलेंस हो रहा है, तो ये क्या है, इकतीस मार्च 2020 जो कि सत्र 2019-20 की लास्ट डेट है, उस डेट तक की इसमें सारी एंट्री है। तो इसमें जो भी आपको लेजर्स, स्टॉक आइटम्स आदि के बैलेंस हो रहे होंगे, सन्ड्री क्रेडिटर और डेटर्स के जो बैलेंस हो रहे होंगे वो कौन से बैलेंस होंगे, ठीक है ना, ये क्लोजिंग बैलेंस होंगे। और स्प्लिट जब हम कर लेंगे कंपनी को अगले सत्र में बढ़ा लेंगे, स्प्लिट कर लेंगे, तो वहाँ पर जो भी आपके ये जो बैलेंस आ रहे हैं ये क्लोजिंग बैलेंस है, वो स्प्लिट की हुई कंपनी के ओपनिंग बैलेंस में वो सारे के सारे आपको शो होने लगेंगे, ठीक है ना। तो अब हम करते हैं कंपनी को स्प्लिट किस तरह से करेंगे। इसके लिए गेटवे ऑफ Tally मुख्य मेनू है और यहाँ पर साइड में बटन बार है। इस जगह आपको एक बटन शो होगा F3, इसके नीचे एक अंडरलाइन है, यानी अल्ट के साथ F3 press करके भी हम इसको यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर लिखा हुआ है कंपनी इंफॉर्मेशन, इस पर माउस क्लिक करके भी हम कर सकते हैं ये कार्य। तो कंपनी इंफॉर्मेशन पर हमने माउस क्लिक किया तो ये देखिए यहाँ पर कंपनी इंफॉर्मेशन आ गया। और यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्प्लिट कंपनी डेटा, ठीक है ना। तो स्प्लिट कंपनी डेटा को सिलेक्ट करके आपको कर देना है एंटर प्रेस। जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा स्क्रीन पर स्प्लिट कंपनी डेटा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, सिलेक्ट कंपनी और वेरीफाई कंपनी डेटा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने डेटा को वेरीफाई करना है, जिससे कोई एरर आदि होगा तो वो आपको यहाँ पर बता देगा और वो एरर आपको सही करना होगा, उसके बाद ही आप स्प्लिट करें कंपनी को, नहीं तो सारा का सारा डेटा आपका नहीं पहुंचेगा। तो वेरीफाई कंपनी डेटा आपको सिलेक्ट करके हमने एंटर प्रेस किया।
एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर देखिए वेरीफाई कंपनी डेटा आ गया, कंपनी का नेम आ गया यहाँ पर आकाश ट्रेडर्स। अब यहाँ पर जो आपको शो हो रहा है इस पर आप कर देंगे एंटर प्रेस और एक्सेप्ट कर लेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए लिस्ट ऑफ पॉसिबल एरर्स आ रहा है, इस जगह पर आ गया नो एरर्स फाउंड। अगर ऐसा आ रहा है तो इसका मतलब इसमें कोई एरर नहीं है। अब आप इस कंपनी को स्प्लिट कर सकते हैं। आप चाहें तो अपनी कंपनी को डेटा स्प्लिट करने से पहले बैकअप भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो बैकअप कर लेंगे तो आपके पास अलग आपका जो भी पेन ड्राइव आदि होगा उसमें आपका सारा डेटा आ जाएगा और यहाँ पर कोई प्रॉब्लम भी आती है तो आपके पास डेटा सुरक्षित रहेगा अपने पेन ड्राइव में, तो आप बैकअप भी कर सकते हैं। नहीं जानते हैं तो आपको इस संबंध में वीडियो भी मेरे चैनल पर मिल जाएगी, उसको देखकर आप सीख सकते हैं। इसके अलावा इसके डिस्क्रिप्शन में मैं कोशिश करूंगा उस वीडियो की लिंक डालने का, ठीक है ना। अब हमने क्या किया, वेरीफाई कर लिया और वेरीफाई करने के बाद कोई एरर नहीं आया था। हम चले गए सिलेक्ट कंपनी पर, सिलेक्ट कंपनी को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस किया। अब देखिए यहाँ पर आ गया नेम आकाश ट्रेडर्स और यहाँ पर आ गया स्प्लिट फ्रॉम एक चार दो हजार बीस, ठीक है ना। तो हमको एक चार दो हजार बीस से स्प्लिट करना है क्योंकि एक चार दो हजार उन्नीस से लेकर इकतीस तीन दो हजार बीस तक तो हम एंट्री कर चुके हैं। अब हम सत्र नया कब से शुरू होगा, एक चार दो हजार बीस से। तो एक चार दो हजार बीस से यानी स्प्लिट फ्रॉम एक चार दो हजार बीस से हम अलग करना चाहते हैं, स्प्लिट करना चाहते हैं इस कंपनी के डेटा को, तो इसको हम यहाँ पर यही रहने देंगे और इसको करेंगे एक्सेप्ट। एक्सेप्ट करने से पहले देखिए यहाँ पर आएगा first company Akash traders from एक अप्रैल 2019, ठीक है ना। तो आपकी कंपनी क्या हो, स्प्लिट हो जाएंगी यानी टूट जाएंगी, विभक्त हो जाएंगे ना। तो इसमें एक कंपनी बनेगी आकाश ट्रेडर्स की, यहाँ पर आ जाएगा एक अप्रैल 2019 फ्रॉम, यानी एक अप्रैल, एक अप्रैल 2019 से, और उस सत्र का डेटा आपका यहाँ पर रहेगा। सेकंड कंपनी बनकर आ जाएगी यहाँ पर आकाश ट्रेडर्स। जब हम लिस्ट ऑफ कंपनीज में जाएंगे तो वहां पर सेकंड कंपनी शो होगी आकाश ट्रेडर्स फ्रॉम एक अप्रैल 2020, ये स्प्लिट की हुई कंपनी होगी, ठीक है ना। अब हम कर देते इसको एक्सेप्ट और यहाँ पर स्प्लिट यस, तो हम कर देते इसको यस। अब यहाँ पर आपका जितना भी डेटा होगा उसके हिसाब से आपको यहाँ पर समय लगेगा। अब देखिए यहाँ पर कंपनी स्प्लिट हो गई और यहाँ पर लिखकर आ गया आकाश ट्रेडर्स फ्रॉम एक अप्रैल 2020, ठीक है ना। और ये यहाँ पर नीचे शो हो रही है एक अप्रैल 2019। अब हम क्या करते हैं, इन कंपनियों को पहले बंद कर देते हैं, ठीक है ना। अल्ट के साथ एफ वन प्रेस करते हैं। आकाश ट्रेडर्स यहाँ पर जो मुख्य कंपनी यानी तीन कंपनी हो गई, एक तो मुख्य कंपनी इसमें डेटा रहेगा पूरा शुरू से लेकर, और एक अप्रैल 2019 वाला डेटा इसमें आ जाएगा, और आकाश ट्रेडर्स जो हमने बनाई है एक अप्रैल 2020 से, तो ये स्प्लिट हो जाएगी और इसमें हम आगे की एंट्री करेंगे। और पिछले जो भी हमारी जो एक एक अप्रैल 2019 से लेकर 31 मार्च 2020 का जो भी क्लोजिंग बैलेंस था वो इसमें एज ए ओपनिंग बैलेंस आ जाएगा। सारे के सारे लेजर्स आ जाएंगे, सारे के सारे स्टॉक आइटम्स आ जाएंगे और सारे लेजर्स और स्टॉक आइटम के ओपनिंग बैलेंस भी आ जाएंगे जो कि क्लोजिंग बैलेंस रहे थे आपके पिछले सत्र में, ठीक है ना। तो यहाँ पर बाकी कंपनियों को हम कर देते हैं, यहाँ पर स्प्लिट बंद कर देते हैं।
ठीक है ना। और सभी को हम यहाँ पर बंद करते हैं, सेलेक्ट कंपनी फिर से चलते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर हम आकाश ट्रेडर्स में जब जाएँगे तो ये देखिए आपको यहाँ पर आकाश ट्रेडर्स 1 अप्रैल 2020 और 1 अप्रैल 2019 ये होगा। तो 1 अप्रैल 2019 का यदि आप देखना चाहते हैं तो आप पिछली सत्र में जब भी आपको जाना हो तो आप इसको सेलेक्ट करें और पिछले सत्र की सारी जानकारी इसमें ले सकते हैं। एक मुख्य कंपनी जो आपकी थी आकाश ट्रेडर्स, जिसका नंबर था 10049, वो भी आपको इस जगह पर शो हो रहा है। और नई कंपनी जो हमने स्प्लिट की है वो आ जाएगा यहाँ पर आकाश ट्रेडर्स फ्रॉम 1 अप्रैल 2020। तो इसको सेलेक्ट करके हम एंटर प्रेस कर देते हैं। ये हमारे पास आ गई आकाश ट्रेडर्स फ्रॉम 1 अप्रैल 2020, ठीक है ना। अब यहाँ पर पीरियड भी आ गया 1 अप्रैल 2020 से लेकर 31 मार्च 2021, ठीक है ना। अब हम बैलेंस शीट में जाकर देते हैं। बैलेंस शीट में गए, अल्ट के साथ F1 press किया तो अब देखिए यहाँ पर जो भी हमारे 1 अप्रैल 2019 से लेकर 31 मार्च 2020 यानी 31 मार्च 2020 की डेट में जो भी क्लोजिंग बैलेंस था वो सारा का सारा इस स्प्लिट की हुई कंपनी में, जिसमें कि हम अगले सत्र में यानी 2020-21 में कार्य करेंगे, उसके लिए ओपनिंग बैलेंस यहाँ पर आ गया। कैपिटल अकाउंट में चार लाख छप्पन हजार रुपए आ गए। करंट लाइबिलिटी में सन्ड्री डेटर्स में यदि आप देखेंगे तो सन्ड्री डेटर को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर Aman traders, Ganga traders, Harshit traders का जो भी क्रेडिट अमाउंट था वो यहाँ पर आ गया। सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखिए इस जगह पर आपको मिलेगा ओपनिंग बैलेंस, यानी ये क्लोजिंग बैलेंस था। 31 मार्च 2020 को ये जो हमारी पार्टी है अमन ट्रेडर्स, इनको हमको देने थे कितने, पंद्रह हजार आठ सौ अस्सी रुपए, तो वो यहाँ पर ओपनिंग बैलेंस में आ गए। इस तरह से ओपनिंग बैलेंस आ गया। और इधर भी देखेंगे तो जो भी आपके क्लोजिंग स्टॉक में देखेंगे, इसको सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करते हैं तो क्लोजिंग स्टॉक जो पिछले बार का था क्लोजिंग स्टॉक, वो इस बार के लिए हो गया ओपनिंग स्टॉक। यहाँ पर क्वांटिटी भी आ गई, रेट भी आ गई और वैल्यू भी आ गई, ठीक है ना। तो इस तरह से जो क्लोजिंग स्टॉक था वो आपका इस जगह पर आ गया। इसी तरह से सन्ड्री डेटर्स में देखेंगे तो सन्ड्री डेटर्स का भी देखिए दीपक किराना स्टोर से हमको लेने हैं साठ हजार छह सौ छप्पन रुपए, यानी 31 मार्च 2020 की जो स्थिति थी वो यहाँ पर शो हो रही है। इसको किसी भी पार्टी को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पर आ गया दीपक ट्रेडर्स से हमको साठ हजार छह सौ छप्पन रुपए लेने थे, इन पर हमारे उधार थे और कब थे, 31 मार्च 2020 की जो स्थिति थी, तो जो क्लोजिंग बैलेंस था वो यहाँ पर ओपनिंग बैलेंस आ गया। इस तरह से यहाँ पर सभी स्टॉक आइटम्स, लेजर्स आदि के आपको यहाँ पर जो भी ओपनिंग बैलेंस है वो आपको मिल जाएँगे जो पिछले सत्र के क्लोजिंग बैलेंस थे। और इस तरह से अब आप इसमें आगे की एंट्री कर सकते हैं और एंट्री करने के बाद आपका कहीं कोई गलत इफेक्ट नहीं पड़ेगा। आप इसमें एंट्री करें और एंट्री करने के बाद अगला सत्र जब आएगा तो आप चाहते हैं कि एक चार दो हजार इक्कीस से, है ना, इकतीस तीन दो हजार बाईस के लिए आप स्प्लिट करना चाहते हैं कंपनी को, तो इसी तरह से स्प्लिट कर लें। तो इस सत्र में जो आप एक चार दो हज़ार बीस से लेकर इकतीस तीन दो हज़ार बीस में, लास्ट डेट इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस में जो भी आपका क्लोजिंग बैलेंस होगा वो 2021-22 के लिए ओपनिंग बैलेंस अपने आप ट्रांसफ़र हो जाएगा और जिन जिन लेजर्स में जाना है उन्होंने लेजर्स में पहुँच जाएगा, जिन जिन स्टॉक आइटम में जाना है उन्होंने स्टॉक आइटम में आपको ओपनिंग बैलेंस होने लगेगा 2021 और 22 की इस स्प्लिट की हुई कंपनी में। तो दोस्तों इस तरह से आपको जब भी ज़रूरत पड़े, जिस तरह से भी ज़रूरत पड़े, आप कंपनी को स्प्लिट कर सकते हैं और कार्य कर सकते हैं। दोस्तों आशा है कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, समझ में आ गया होगा टॉपिक। अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।